नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime Tv और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी और हमारे सभी दर्शकों को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। धनतेरस से दीपावली के महापर्व का आरंभ हो जाता है और धनतेरस इस बार 10 नवंबर यानी कि आज के दिन मनाई जाएगी। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस मनाया जाएगा और इस दिन धन के देवता कुबेर जी और धन की देवी मां लक्ष्मी की पूजा की जाती है। इस दिन सोने चांदी के अलावा बर्तनों की खरीद भी की जाती है और ऐसी मान्यता है कि इस दिन खरीदी गई वस्तुओं में तेरह गुना वृद्धि होती है। धनतेरस के त्योहार को विधि विधान से मनाने पर यह भी कहा जाता है कि साल भर धन की कमी का सामना नहीं करना पड़ता है। आइए ऐसे में जानते हैं कि धनतेरस का महत्व क्या है, शुभ मुहूर्त क्या है और पूजा की विधि क्या है, जिसके लिए हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद है पंडित ज्योतिष रविशंकर जी। देखिए पंडित जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आज के दिन धनतेरस का ये पर्व मनाया जाना है और आज ही के दिन से दीपावली के महापर्व की शुरुआत हो जाएगी। धनतेरस का महत्व सबसे पहले जानना चाहेंगे।
जी, आप सभी को धनतेरस की ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई। देखिए, धनतेरस हिंदू त्योहारों में एक विशेष त्योहार है जिस पे ये कहा जाता है कि अगर आप कुछ भी खरीदारी करते हैं तो आपको दिन दूना रात चौगुना उसका होता है। धनतेरस कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है यह त्योहार, जो कि इस बार 10 नवंबर दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से शुरू होकर दूसरे दिन 11 नवंबर दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट पर समाप्त होगी यह तिथि। धनतेरस तिथि इस बार प्रदोष काल में इसकी पूजा की जाएगी, इसलिए विशेष है। साथ ही धनतेरस इस बार 10 नवंबर को ही मनाया जाएगा और आप उस दिन विशेष तरीके से पूजा कर कर अपने जीवन को और अपने घर के धन को और भी वृद्धि कर सकते हैं।
जी पंडित जी, अभी आपने एक जिक्र किया कि ये प्रदोष काल में इस बार धनतेरस का पर्व मनाया जाएगा। ये प्रदोष काल आखिर होता क्या है और क्या इसमें कोई विशेष पूजा अर्चना करनी पड़ती है क्या?
देखिए, प्रदोष काल हमारी माताएं बहनें सभी जानती हैं, प्रदोष काल का वो व्रत भी रहती हैं। साथ ही प्रदोष काल भगवान शिव का काल होता है, जो उनके पूरे परिवार का विधि विधान पूजा किया जाता है और महिलाएं और माताएं बहनें हमारी व्रत रखती हैं और शाम को उसका पूजा के साथ कुछ भी खाती पीती हैं। काफ़ी महिलाएं तो निराजल व्रत भी रखती हैं प्रदोष काल का। तो प्रदोष काल का जो भी व्रत रहता है वो उसे किसी प्रकार का कष्ट नहीं होता है, शारीरिक, मानसिक या आर्थिक।
हम्म। देखिए, ये तो रही पंडित जी प्रदोष काल की बात, और अभी लगातार आपने भी जिक्र किया कि धनतेरस के दिन अगर हम कोई भी सामान खरीदते हैं तो उसमें लगातार वृद्धि होती है, तरक्की होती है।
जी, जी।
ऐसे में आज के धनतेरस के दिन क्या कुछ हमें खरीदारी करनी चाहिए, क्या सामान खरीदना चाहिए? क्योंकि देखिए आजकल पंडित जी लोग गैजेट्स खरीद लेते हैं, तमाम तरह के घर के सामान खरीद लेते हैं, लेकिन अगर हम पौराणिक काल की बात करें तो क्या लेना ज्यादा शुभ माना जाता है?
जी। जी। देखिए, वैदिक पंचांग के अनुसार त्योहारों पर कई दुर्लभ योग भी बनते हैं। जैसे आपने अभी जिक्र किया कि क्या ऐसा संयोग है जिसका प्रभाव मानव जीवन और पूरे देश दुनिया पर पड़ता है। इस साल धनतेरस पर 50 वर्ष बाद अद्भुत योग के साथ ही धनतेरस पर शिववास का भी योग बनना है। शिववास भी है, आपका प्रदोष काल भी है, तो विशेष संयोग बनना है जिससे आप धनतेरस पर विशेष लाभ पूजा कर कर पा सकते हैं। 50 वर्ष मतलब 50 वर्षों में ऐसी संयोग नहीं बना है जो इस बार बनना है। आप प्रदोष काल के साथ ही धनतेरस है, त्रयोदशी है, तो उसमें विशेष पूजा के साथ ही आपको विधि विधान के साथ करना चाहिए। आप देखिए, जैसे खरीदने की बात रही, आप सोना खरीद सकते हैं, चांदी खरीद सकते हैं, साथ ही सोने से जड़ित कोई भी चीज आप सामान खरीद सकते हैं। उसके साथ साथ सबसे जो अच्छा होता है, वाहन खरीद सकते हैं, भवन खरीद सकते हैं। धनतेरस के दिन आपको झाड़ू जरूर खरीदना चाहिए, जिसमें ऐसा कथा है अपने शास्त्र में कि उससे माँ लक्ष्मी का वास होता है, माँ लक्ष्मी आती हैं। तो आप धनतेरस को झाड़ू जरूर खरीदें। धनतेरस के दिन आप तांबे पीतल से बने आपको बर्तन खरीदने चाहिए, इससे भी विशेष लाभ होता है और तरक्की होती है। साथ ही धनतेरस के दिन आप अगर अपने धन में वृद्धि करना चाहते हैं और चाहते हैं कि कुबेर महाराज की कृपा हमारे परिवार पर, हम पर हमेशा और पूरे साल बनी रहे, तो आप 5 गांठ हल्दी का जरूर खरीदें, खड़ी धनिया खरीदें, ये सब आप लक्ष्मी की बढ़ोतरी होगी। साथ ही आप गोमती चक्र खरीदें, कौड़ी खरीदें, 5-7 कौड़ी जितनी आपकी श्रद्धा अनुसार, और इसकी एक पोटली बनाएं, लाल कपड़े में पोटली बनाकर, और हो सके तो एक चांदी का सिक्का खरीदें जिसमें लक्ष्मी गणेश की प्रतिमा बनी हो।
हम्म।
उस सब की पूरे विधि विधान से आप पूजा कर कर अपने तिजोरी में स्थापित करेंगे तो आपको विशेष धन के योग बनेंगे और धन धान्य की कमी नहीं होगी आपके परिवार में या आपके पास।
पंडित रविशंकर जी, भी आपने जिक्र किया कि 50 साल बाद एक विशेष संयोग बन रहा है जिसमें विधि विधान से पूजा अर्चना करने पर इंसान में, इंसान के भविष्य में उसको वृद्धि देखने को मिलेगी।
जी। जी। जी।
लेकिन किन किन चीजों से बचना भी चाहिए आज के दिन, ये भी जानना बहुत जरूरी है।
देखिए, पहली चीज तो आपको, अगर आप पूजा विधि नहीं जानते हैं तो आप पूजा करने के बाद क्षमा याचना करें कि हमसे जो भी गलती हुई है, हमारा सारा पूजा जाने अनजाने में जो भी भूल हुआ है उसको स्वीकार करें और हमें हमेशा धन धान्य से भरे रहें। अभी क्या है कि जैसे आप क्या ना करें, आप धनतेरस के दिन पहली चीज तो सात्विक रहें, दूसरी चीज आप पूजा में अगर बैठ रहे हैं तो कोशिश करें कि आपसे कोई गलती ना हो, आप झूठ कपट ना बोले, साथ ही आप किसी को सताए नहीं। उसके साथ साथ आप पशु पक्षी का भी विशेष ध्यान रखें और आप विशेषकर धनतेरस के दिन जैसे बहुत से, से लोग कुछ भी खरीद लाते हैं, जैसे आपने बोला कि गैजेट या कुछ भी ऐसी इलेक्ट्रॉनिक चीजें, तो आप नुकीली चीजें देखिए, इलेक्ट्रॉनिक में नुकीली चीज ना खरीदें या चाकू ना खरीदें, कैंची ना खरीदें, साथ ही सुई ना खरीदें, ये सब चीजें नहीं खरीदना चाहिए।
हम्म।
अगर ये खरीदते हैं तो समझिए आप उस दिन अपने घर दरिद्रता ला रहे हैं, इससे आपको पूरे वर्ष परेशान रहना पड़ सकता है।
हम्म।
तो इसका आप विशेष ध्यान रखें और छोटी-छोटी चीजों का विशेष ध्यान रखेंगे तो आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन आ सकता
बिल्कुल पंडित जी, आपने कहा कि अगर हम छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखेंगे तो लाजमी है कि एक बड़ा परिवर्तन हमें अपने जीवन में देखने को मिलेगा। लेकिन देखिए, अमूमन अगर हम बात करें तो आर्थिक संकट से बहुत लोग इस वक्त जूझ रहे हैं। कोरोना महामारी के बाद अभी भी लोग उभर नहीं पाए हैं। ऐसे में अगर कोई आर्थिक संकट से जूझ रहा है तो धनतेरस के दिन उसे किस तरीके से विशेष पूजा अर्चना करनी चाहिए कि उसे जो पैसों की कमी है, जो आर्थिक तंगी वो झेल रहा है, उससे वो दूर हो जाए?
है। देखिए, मैं आपको बता रहा हूं, इस बार जो धनतेरस है वो शुक्रवार के दिन पड़ रहा है। वो दिन माँ लक्ष्मी का दिन होता है।
हम्म।
शुक्र सुख सुविधाओं, ग्रह में देखें तो सुख सुविधाओं का कारक होता है। तो ये दिन और भी बेहद खास है, परदोष है, शिववास भी है, अच्छे महायोग का निर्माण हो रहा है। तो इन सब चीजों को लेके आपको विशेष ध्यान रखना होगा। अगर आप व्यापारी हैं तो आप हर वर्ष कुबेर के साथ माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, तो कुबेर भगवान की अगर प्रतिमा या मूर्ति आप स्थापित किए हैं अपने व्यापार के स्थान पर या घर पर, तो आप कोशिश करें कि उनको पहले गंगा जल से स्नान कराएं, फिर पंचामृत से जरूर स्नान कराएं। पंचामृत से स्नान कराने से आपके जो भी पास नकारात्मक चीजें हैं वो सब खत्म हो जाएंगे।
हम्म।
उसके बाद उनको अच्छे से कपड़े वस्त्र धारण करा के विधि विधान से चावल, अक्षत, कुमकुम ये सब चीजें रखकर, फूल, मीठा कुछ रखकर विधि विधान से आप अगर नहीं किसी योग्य ब्राह्मण को बुला सकते हैं तो आप रखकर खुद ही पूजा करें और माँ लक्ष्मी का से प्रार्थना करें, माँ लक्ष्मी चालीसा करें, कुबेर चालीसा करें, तो आपको निश्चित ही आने वाला समय आपका बहुत ही अच्छा और शुभ रहने वाला है।
हम्म।
ठीक है, देखिए पंडित जी, हमने ये शुरुआत में जिक्र किया कि धनतेरस के बाद से ही लगातार diwali का पर्व ऐसा कहा जाता है कि शुरू हो जाता है, और धनतेरस के दिन से ये देखा भी गया है कि लोग अपने घरों के बाहर, घरों के अंदर दिए लगाते हैं।
जी।
कितने दिए लगाना शुभ माना गया है?
जी। देखिए, वैसे तो दिए आप जैसे आपके आसपास अगर घर पे लोग दरवाजे पे जलाते हैं, सबके घर में अगर तुलसी माँ होती हैं तो वहाँ जलाते हैं। कोशिश करें कि वहाँ घी का ही दीपक जलाएं। घी के साथ सरसों का भी जलाना चाहते हैं तो जला सकते हैं। साथ ही आप मंदिर में अपने कम से कम दिया जलाएं। आप कोशिश करें कि अगर आपके आसपास कोई मंदिर है तो वहाँ भी ज़रूर जलाएं। अगर पीपल का वृक्ष है वहाँ जलाएं। तो ऐसे सारे वृक्ष जो पूजनीय हैं, आंवला का हुआ, परिजात का हुआ, ऐसे सारे वृक्ष के पास भी अगर आपके नज़दीक हैं, नीम का हुआ तो आम का हुआ तो जला सकते हैं। साथ ही आप आम की पत्तियां, अशोक की पत्तियां अपने घर के बाहर एक लड़ी बनाकर लगाएं तो वो भी माँ लक्ष्मी को प्रिय है, तो उससे भी आपका बेहतर पूजा हो पाएगी। साथ ही आप पाँच सात ग्यारह मतलब दीपक ऐसी संख्या में जलाएं जो शुभ हो, तो आपके लिए इक्कीस दीपक जलाएं, ऐसा आपके लिए अच्छा रहने वाला है।
हम्म। अच्छा पंडित जी, एक सवाल हमारे पास ये है कि धनतेरस के दिन दीप दान भी किया जाता है, इसके पीछे की वजह क्या है?
देखिए, दीपदान तो अपने सारे प्रमुख त्योहारों में किया जाता है।
हम्म।
आप कहीं तीर्थ स्थल पे जा रहे हैं, गंगा में स्नान कर रहे हैं तो दीपदान, यमुना में, सरस्वती में, कावेरी में, कहीं भी तीर्थ स्थल नदी में स्नान कर रहे हैं दीपदान किया जाता है। कोई शुभ तिथि है तो उस पर भी दीपदान का बहुत ही महत्व है। दीपदान से ये होता है कि आप एक दीपक भगवान राम के लिए, माता दुर्गा के लिए, भगवान शिव के लिए अर्पित कर रहे हैं, जिससे कि आप अंधेरे से उजाले की तरफ जा रहे हैं। मतलब आप एक रोशनी प्रकाश फैला रहे हैं, जिससे आपके जीवन में हमेशा प्रकाशमय रहेगा और हमेशा धन धान्य से आप भरे रहेंगे, परिपूर्ण रहेंगे। साथ ही हम आपको ये भी बताना चाहेंगे, धनतेरस का जो शुभ मुहूर्त है, पूजन का जो शुभ मुहूर्त है, शाम को भी है और सुबह भी है। खरीदारी का जो मुहूर्त है वो आपका दो पैंतालीस से लेकर सुबह छः चालीस तक शुभ मुहूर्त है। और जो धनतेरस के पूजा करने का मुहूर्त है वो शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर सात बजकर बयालीस मिनट तक बेहद शुभ मुहूर्त है। इसमें अगर आप पूजा करते हैं तो आपको पूरे वर्ष धनों की कमी नहीं होगी, धन धान्य से आप भरे रहेंगे और जो भी सोचेंगे वो आपके जीवन में जरूर होगा।
ठीक है, देखिए पंडित जी, ये तो दीपदान की बात रही, लेकिन देखिए धनतेरस के दिन हम विशेष खरीदारी करते हैं, लेकिन ये भी कहा गया है कि जो भी हम सामान धनतेरस के दिन ले उसका तुरंत इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखिए गैजेट्स, ये हमने जिक्र किया, और कई लोग बर्तन लेके आते हैं तो उसका तुरंत इस्तेमाल करने लग जाते हैं, तुरंत खोला और उसका इस्तेमाल शुरू कर दिया, क्या ये करना चाहिए?
जी।
देखिए, जैसे अभी लोगों की अलग अलग धारणा है, लेकिन अगर आप उस दिन जो भी चीज़ सामान खरीदते हैं, वस्तुएँ खरीदते हैं, उन वस्तुओं को लाकर सबसे पहले तो जो शाम की पूजा होती है उसमें उनको शामिल करना चाहिए, पूजा करनी चाहिए। फिर आप अगर उसी समय उपयोग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं आप कोशिश करें कि उसका उपयोग diwali के दिन करें तो और भी अच्छा होगा। कोशिश करें जो भी सामान लाएं, अगर बर्तन ला रहे हैं तो उसमें कुछ मीठा पहले बनाना चाहिए या खाना चाहिए, तो वो बेहद शुभ माना जाता है।
ठीक है, देखिए, लेकिन पंडित जी आज के दिन अगर हमें कोई चीज ध्यान में, जहन में रखनी है कि नहीं करनी है, तो वो क्या चीज होगी?
देखिए, आज के दिन कुबेर का दिन होता है और वैसे शुक्रवार का दिन रहेगा तो है तो माँ लक्ष्मी का भी विशेष दिन है, प्रदोष है, तो आप आज के दिन सात्विक रहें। आप अगर कोई नशा कर रहे हैं तो वो ना करें। अगर आप सात्विक भोजन करें तो आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा। साथ ही आप ब्रह्मचर्य का भी पालन करें पूजा वाले दिन, तो बहुत ही अच्छा रहने योग है।
ठीक है, देखिए पंडित जी, अभी आपने जिक्र किया कि धनतेरस के बाद से ही पर्व जो है वो शुरू हो जाते हैं। अब देखिए धनतेरस की शुरुआत तो हो चुकी है, लेकिन क्या diwali तक कोई ऐसा संयोग है कि हमें धनतेरस के दिन से ही कुछ विशेष करना चाहिए या ध्यान में रखना चाहिए?
देखिए, धनतेरस वाले दिन से आपको विशेष डेली आपको पूजा करनी चाहिए। देखिए, आपका दीपक डेली जलना चाहिए। अगर धनतेरस के दिन शुरुआत कर रहे हैं तो आपके घर में, घर के बाहर दरवाजे पर दीपक जलना चाहिए। जब तक आपका सारे त्यौहार बीत नहीं जाते हैं, प्रतिदिन आपका जलना चाहिए। साथ ही आपको पूजा पाठ विशेष करना चाहिए। पूजा में फूल, अक्षत, रोली, चंदन, इस सब का जरूर प्रयोग करें। लौंग, इलायची, क्योंकि माँ देवी को अति प्रिय है। अगर हो सके तो आप सफ़ेद मिष्ठान, मालपुआ, साथ ही खीर वगैरह अगर आप शुद्ध बना सकते हैं तो आप जरूर बनाकर माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। और ऐसा कहा गया है कि धनतेरस से क्या आप करवा चौथ से ही माँ लक्ष्मी का धरती पर ही वास रहता है, तो वो अगर आप सुख सुविधाएं के साथ साथ आप माँ लक्ष्मी की विशेष आराधना करते हैं, लक्ष्मी स्रोत का पाठ करते हैं, उनके मंत्रों का जाप करते हैं, तो आपके जीवन में बहुत ही जल्द लक्ष्मी की विशेष कृपा होगी और हमेशा आप धन धान्य से परिपूर्ण रहेंगे।
ठीक है, देखिए पंडित जी, एक सवाल हमारे एक व्यूअर ने पूछा है कि अभी आपने जिक्र किया था कि धनतेरस के दिन झाड़ू जरूर खरीदना चाहिए, क्या उनका सवाल है क्या हम कोई भी झाड़ू खरीद सकते हैं क्या?
हाँ, झाड़ू तो झाड़ू होता है, आप कोई भी झाड़ू खरीद सकते हैं। कोशिश करें दिन ढलने से पहले खरीदें, दिन ढलने के बाद झाड़ू नहीं खरीदा जाता है। और उसमें माँ लक्ष्मी का वास होता है, तो आप दिन ढलने से सूर्यास्त के बाद ना खरीदें। खासकर जो शाम का टाइम होता है, ना दिन में होता है ना रात में होता है, तो उस टाइम तो कदापि ना खरीदें। आप दिन में ही खरीदें, जो मुहूर्त है उस हिसाब से खरीदेंगे तो बेहतर रहेगा और अच्छा रहेगा।
हाँ देखिए पंडित जी, धनतेरस की शाम को अक्सर दे, देखा गया है कि लोग घरों से बाहर बैठे रहते हैं, साफ सफाई भी करने में लगे रहते हैं, झाड़ू का इस्तेमाल करते रहते हैं, तो क्या शाम को झाड़ू का इस्तेमाल या साफ सफाई करनी चाहिए क्या?
नहीं करनी चाहिए। वैसे तो लोग अब दिवाली के दिन भी साफ सफाई में लगे रहते हैं, लेकिन ऐसा कहा गया है कि जिस दिन आप कुबेर का पूजा कर लिए, माँ लक्ष्मी की पूजा कर लिए, धनतेरस के बाद से घर में कोई सफाई नहीं करनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये वास्तु दोष होता है। वास्तु के साथ आपके जीवन में हमेशा दलितता का वास रहता है, इसलिए आपको साफ सफाई करना है तो धनतेरस से पहले ही आप कर लीजिए।
हम्म।
धनतेरस के बाद केवल और केवल माँ लक्ष्मी का वास होता है, तो आप धनतेरस के बाद कोई भी घर की वस्तुएं बाहर ना लेकर जाकर फेंक कर आए।
कितने दिनों तक पंडित जी इसका पालन करना होता है?
देखिए, जब तक त्योहार चल रहा है, भैया दूज नहीं हो जाता तब तक आप ऐसा तो करें ही। साथ ही शाम के टाइम तो कभी भी आपको झाड़ू नहीं लगाना चाहिए, वो पूरे वर्ष की बात है। अगर सूर्य ढल गया, अस्त हो गया तो आपको नहीं लगाना चाहिए।
अच्छा देखिए पंडित, जब ये त्योहारों का सीजन देखने को मिल रहा है, लोग अक्सर एक दूसरे से तोहफे लेते हैं, तोहफे को भेंट करते हैं। क्या जैसे दिवाली के दिन तो हम तोहफे भेंट करते हैं, चाहे मिठाई के स्वरूप में या गहनों के रूप में, लेकिन क्या धनतेरस के दिन भी तोहफे देना शुभ माना जाता है कि क्या तोहफों को घर में लाना?
देखिए, अगर आप देने योग्य हैं तो दे सकते हैं, वो एक उपहार होता है, लेकिन कोशिश करें कि सोने से या पैसों से पैसे, लक्ष्मी मतलब जिसमें लक्ष्मी का पूरा वो होता है, ऐसी चीजें ना दें, क्योंकि अपनी लक्ष्मी अगर दूसरे को देंगे तो ऐसा धारणा लोगों का बन चुका है कि लोग तोहफे देते हैं, लेकिन तोहफे अगर देना है तो उससे पहले दें। जब आपके घर पूजा एक बार प्रारंभ हो जाए तो उसके बाद आपको ना कोई तोहफे देना चाहिए ना लेना चाहिए।
ठीक है, देखिए पंडित जी, दिवाली को लेकर तो एक विशेष तरीके का संयोग बनेगा ही, उसका जिक्र हम बाद में करेंगे, लेकिन धनतेरस को लेकर भी तैयारियां देखने को मिलती हैं, बाजार तैयार हो चुके हैं और तमाम विधि विधान के साथ हम इस पर्व को मनाते हुए आएंगे। लेकिन दिवाली को पीछे के मनाने के पीछे एक बहुत ही पौराणिक कथाएं हैं कि जब भगवान राम अयोध्या आए तो अयोध्या दीपों से जगमगा उठा, जिसके बाद से शुरू हुआ दिवाली का पर्व। लेकिन धनतेरस को मनाने के पीछे की पौराणिक कथा क्या है?
देखिए, धनतेरस को मनाने की पौराणिक कथा यह है कि धनतेरस जो वर्ष में एक बार ऐसी तिथि आती है जिसपे आप धनतेरस, नाम ही उसका है धनतेरस, तो आप उस दिन धन की पूजा करते हैं। आप अगर व्यापार करते हैं तो धन के देवता कुबेर, उनकी आराधना करते हैं। विशेष खासकर ये आराधना आप एक दिन करते हैं और पूरे वर्ष प्रभु आपकी सेवा आपको दे, प्रदान करते हैं, मतलब सेवा करने का अवसर प्रदान करते हैं। तो आप ऐसी कथाएँ हैं कि धनतेरस के दिन जो भी धन योग पूजा करता है, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा, महाराज कुबेर की पूजा करता है, उसको साल भर, वर्ष भर कोई भी धन की कमी नहीं रहती है। साथ ही ऐसा जैसे आपने बताया कि दिवाली के दिन प्रभु श्री राम आए थे, धनतेरस के दिन माँ लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर, उनका वास होता है, उनकी विशेष पूजा की जाती है। धर्मशास्त्र में काफी वर्षों से चला आ रहा है, कई हजार वर्षों से जो ऐसी धारणा है उनकी विशेष पूजा की। अगर आप व्यापारी हैं तो व्यापार वालों के लिए तो बेहद खास होता है धनतेरस, क्योंकि आपका उसमें इनकम भी ज्यादा होता है, वैसे भी आपको लगता है कि धन का संचार बढ़ गया है, साथ ही आप विशेष पूजा भी करते हैं, तो उनके लिए बेहद खास है। और पौराणिक कथा इसकी कई हैं जो बहुत ही लंबी और अच्छी हैं। अगर आपको टाइम मिले तो ऐसी पुस्तक लाकर पढ़िए। साथ ही धनतेरस के दिन आपको विशेष लाभ होने वाला है इस बार, क्योंकि विशेष संयोग बनना है 50 वर्षों बाद, तो आप ध्यान रखें और विधिवत पूजा करें। अगर आप ब्राह्मण या योग्य आचार्य बुला के नहीं कर सकते तो आप खुद ही करें, लेकिन जो भी करें दिल से करें, मन से करें, तो आपके लिए प्रभु हमेशा तरक्की का रास्ता खोलें।
बिल्कुल ठीक है, धन्यवाद पंडित रविशंकर जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस खास कार्यक्रम में हमारे सभी दर्शकों के तमाम सवालों के जवाब देने के लिए और उनकी हर एक समस्या का समाधान बताने के लिए। खबरों का सिलसिला यूँ ही जारी रहेगा। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime Tv और एक बार फिर हमारे सभी दर्शकों को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएँ और बधाई। नमस्कार।